अगर आप भी कस्मीरी लाल मिर्च खाने के सौकीन हैं तो हो जाएए साउधान क्योंकि हो सकता है आप जिसे कस्मीरी लाल मिर्च समझ कर खा रहे हों वो लाल जहन निकले जी हाँ चौकिये नहीं ये सच है तश्मीरी मिर्च के नाम पर खानों में इस्तमाल होने वाला पाउडर लाल जहर हो सकता नावखाद व्यूहाद के अथकारियों ने इस बात की पुष्टी की है कि खाने में उपयोग होने वाला लाल पाउडर आपको बिमार कर सकता ये एक अखाद पाउडर है जो रंगोली बनाने के लिए यूज किया जाता है और इसके निर्माता ने भी इसको बहुत छोटे से लिख रख था है यहाँ पर जैसे देते हैं आपकी ये रोली पाउडर अखाद ये इसको छुपाने के पोसिस की रही है और कस्मीरी पाउडर ये कस्मीरी मिर्च बिल्कुल भी नहीं है लोग इसको लासे में ना खाएं हमने एकने जाच में ये पाया है कि करीब करीब हर डावे अच्छर वोटल इवन साधियों में भी सब जना पे यूज हो रहा है और ज़्यादा तर लोग इसको ना जान खारी में ये ये इतना दिला है कि इसके खाने से आपके गुर्दे आपके लिवर अगर आप एक पैकेट भी खाने है और दस लोगों को पख्छला दिया जाए तो इनके गुर्दे और लिवर के 100% खाव हमें के सम्मा हो जाए हुए खाद विवाद दॉरा च्छापे मारी के दोराल पकड़े गए कसमीरी पाउडर की नमूने की जाँट की जो रिपोल्ट आई है वो बेहत चोकाने वाली है अधिकारियों कीमाने तो रिपोल्ट में जो ये कसमीरी पाउडर साने से लोग जानलेवा विमारी की स्पेट में पूरा एक रैकेट संचालित है जो ये कस्मीरी पाउडर के नाम से लाल जहर बेच रहा है। अधिकारियों ने लखनव में बैठे उच्छ अधिकारियों को रिपोर्ट बना कर भेज भी दी है कि इस तरह के कस्मीरी पाउडर को बैन कर दिया जाए।